हमारे देश में पॉलिटिक्स में काफ़ी ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड रहते हैं। जब चुनाव का दौर आता है तो आप किसी भी चाय की टपरी पे चले जाएंगे तो हर व्यक्ति आपको विशेषज्ञ लगेगा। वो बताएगा कि किसकी सरकार बन सकती है भैया, किसकी सरकार नहीं बनेगी, कौन जीतेगा, किस क्षेत्र से जीतेगा, कौन हार सकता है, क्यों हार सकता है। सारी विशेषण आपको चाय की टपरी पे मिल जाएगी। तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाते हैं जब चुनाव की बात आती है। पर हम क्या हैं, हम तो भैया एस्पिरेंट्स हैं, तो हम पॉलिटिक्स में भी जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसको डिकोड करेंगे। यानी कि आज हम पॉलिटिक्स को देखेंगे पर समझेंगे नहीं, और हम वो चीज़ समझेंगे जो पॉलिटिक्स में एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। So hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you on StudyIQ platform. और आज हम देखेंगे कि जो rahul gandhi जी हैं वो क्यों कन्विक्ट हुए, ठीक है, किस बेसिस पे, क्या प्रोसेस लगता है जिस वजह से वो जो है वो डिस्क्वालीफाई हो गए अपनी लोकसभा सीट से। और अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि उन्होंने अपनी प्ली जो है वो दाखिल करी थी सूरत कोर्ट में आ, उनके कन्विक्शन से रिलेटेड, पर उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आज हम समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। पर जब मैं आगे बढ़ूं, एक चीज़ बताऊंगा कि कोई भी डाउट हुआ करे आप अपने कमेंट्स में अपने डाउट्स बता सकते हैं, क्योंकि जितना आप ज़्यादा आप कमेंट्स करोगे मुझे पता चलेगा कि हाँ जो भी वीडियोस मैं लेके आ रहा हूँ, जो भी इनिशिएटिव्स आ रहे हैं वो कितने ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल हैं। सो डू कमेंट, कमेंट ज़रूर करिए। मैं बार बार कहता हूँ कि कमेंट्स अगर आप करेंगे तो मुझे समझ में आता है कि हाँ आपके क्या डाउट्स हैं और क्या मैं एक्स्ट्रा इनिशिएटिव्स या वीडियोस जो है वो बना सकता हूँ। तो पीछे दिया, पीछे लिखा हुआ है कि Surat court rejects Rahul's plea for stay on conviction, यानी कि लास्ट मंथ आपको पता होगा कि इन्हें कन्विक्ट किया गया था सूरत कोर्ट के द्वारा। डिफेमेशन का केस था 2019 में, इन्होंने इलेक्शन रैली में कुछ ऐसा कमेंट कहा था जिसके बाद इन पे डिफेमेशन का केस जो है वो दाखिल किया गया और उसमें उनको सजा सुना दी गई। और जैसे ही सजा सुना दी गई, इनकी जो सीट है लोकसभा की वो जो है उनको छोड़नी पड़ी, वो disqualified हो गए। तो आज हम यही देखेंगे कि आ, इसमें क्या प्रोसेस है जिस वजह से जो भी लॉ मेकर्स हैं, कोई भी लॉ मेकर्स बी it MLA और MP, वो किस बेसिस पे disqualified हो सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में, पार्लियामेंट में क्या नियम दिए गए हैं जिससे कि कोई भी लॉ मेकर जो है वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है। So it is very important for your prelims as well as it is equally very important for your mains also, क्योंकि प्रीलिम्स में आपसे आर्टिकल पूछा जा सकता है, मेंस में आपसे एनालिसिस पूछा जा सकता है। तो मैं भैया फैक्ट्स भी बताऊंगा, एनालिसिस भी बताऊंगा, तो एंड तक जुड़े रहना, इंपॉर्टेंट चीज है आपके एग्जाम के लिए। तो अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन में Article 102 दिया हुआ है जिसमें यह बताया गया है कि किस तरीके से कोई भी लॉ मेकर कोई भी लॉ मेकर यानी कि जो कानून बना रहे हैं वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, वो डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। तो आपको सारा ये जो क्लॉजेस दिए गए हैं A B C D E, ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, रटने की जरूरत नहीं है। You just have to read at once. आप एक बार रीड कर लोगे you will be able to understand the things, क्योंकि बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में दी गई है। सो, आपको ऐसा कुछ ये नहीं कि आपको पूरी चीज़ें रटनी है, रटनी नहीं है, सिंपल uh, चीज़ें हैं। Main main thing is your article. You have to remember that article 102 states that और how can a law maker be disqualified. So it is very important कि आपको आर्टिकल का नाम याद रखना है। द आर्टिकल इज 102। उसमें क्लॉजेस बहुत ज़्यादा आपको नहीं देखने हैं। एक क्लॉज की मैं बात करूंगा, एक है आपका क्लॉज नंबर ए, वो ये कहता है कि if he holds, he means he और she means law maker, if he or she holds any office of profit under the government of India or the government of any state other than an office declared by parliament by law not to be not to disqualify its holder. यानी कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट आपने सुना होगा, अगर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट से रिलेटेड कोई भी चीज है, ठीक है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट यानी कि कोई भी लॉ मेकर ऐसी जगह पे एसोसिएट है जहां से उसको एक्स्ट्रा इनकम आ सकते हैं या फाइनेंशियल गेन्स हो सकते हैं, तो उस बेसिस पे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जो कि आपका Article 102 के तहत क्लॉज ए में आता है, उस बेसिस पे आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो एक ये इंपॉर्टेंट चीज है। अब हम देखेंगे कि जो Article 102 का ई क्लॉज है वो क्या कह रहा है। वो ये कह रहा है कि if he और she is so disqualified by और under any law made by the parliament, यानी कि जो rahul gandhi कॉन्विक्ट हुए हैं वो इसी 102 के क्लॉज ई के तहत, यानी कि वो जब डिस्क्वालीफाई होंगे जब कोई भी नियम जो है वो पार्लियामेंट बनाएगा। तो अब पार्लियामेंट ने कौन सा नियम बनाया भाई? पार्लियामेंट ने नियम बनाया है Representation of People Act. यानी कि जब चर्चा हो रही थी पार्लियामेंट में कि ठीक है भाई लॉ मेकर्स हैं वो कानून बनाएंगे, पर उनको भी तो देखना पड़ेगा ना, उनके ऊपर भी तो चेक्स एंड बैलेंसेस होने चाहिए कि जो लॉ मेकर है वो लॉ ब्रेकर ना बन जाए, यानी कि जो कानून बना रहा है वो कानून को तोड़े ना। तो वो कैसे रोका जा सकता है? वो रोका जा सकता है by an act called the Representations of the People Act which is in the year 1951। तो इसका ऑब्जेक्ट, इसका वो बैकग्राउंड क्या था? बैकग्राउंड ये था इस एक्ट को बनाने का कि किस तरीके से जो लॉ मेकर्स हैं, जो MP हैं, जो एमएलए हैं, उन्हें रोका जा सकता है कि भाई वो कानून को तोड़े ना। तो ये जो एक्ट है इसमें कई सारे सेक्शंस दिए गए हैं, उसी में एक सेक्शंस, उसी में एक सेक्शन इंडक्ट है जिसके तहत rahul gandhi जी जो है उनको disqualify कर दिया गया लोकसभा की अपनी सी, उनकी सीट से। तो ये सेक्शंस इंपॉर्टेंट है, एक बार सेक्शंस रीड कर लूंगा, आपको सारे सेक्शंस रटने नहीं, मैं बार बार बोला हूं। You just have to know the background, that's it.
तो Article 102 में क्लॉज ई में दिया है कि कोई भी disqualified हो सकते हैं, कोई भी लॉ मेकर disqualified हो सकते हैं अगर कोई भी लॉ जो है वो पार्लियामेंट बना रही है। यानी कि 102 जो आर्टिकल है उसमें दिया हुआ है कि पार्लियामेंट लॉ बना सकती है कि किस तरीके से disqualified हो सकते हैं लॉ मेकर्स, उसी के बेसिस पे आपका Representation of People's Act बना था। तो ये को रिलेटेड है। Article 102 में क्लॉज ई में दिया है कि पार्लियामेंट लॉ बना सकती है कि किस तरीके से जो एमएलएज हैं या जो एमपीज हैं वो किस तरीके से लॉ लॉ को ब्रेक ना करें। तो इसी बेसिस पे Representation of People Act pass हुआ था इन द ईयर 1951। अब इसमें कुछ सेक्शंस हैं, एक बार सेक्शंस आपको बता देता हूं। सेक्शन 9 ये कहता है कि deals with the disqualification for dismissal for corruption, यानी कि कोई भी लॉ मेकर, अब लॉ मेकर की बात करें तो MP एमएलए दोनों आ रहे हैं उसमें, ठीक है। कोई भी लॉ मेकर है अगर वो करप्शन कर रहे हैं या डिसलॉयल्टी कर रहे हैं तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक्ट यानी कि आरपी एक्ट सेक्शन 9 ये कहता है कि उस बेसिस पे उनको डिस्क्वालीफाई किया disqualify किया जा सकता है। सेक्शन 10 क्या है? सेक्शन 10 डील करता है disqualification for failure to lodge an account of election expenses. जब भी चुनाव होते हैं, जब चुनाव कंक्लूड कर दिए जाते हैं तो हर एक व्यक्ति को अपना इलेक्शन का खर्चा या इलेक्शन का ऑडिट जो भी एक्सपेंशन हुआ है वो आपको दिखाना रहता है। अगर वो सही तरीके से नहीं दिखा पा रहे हैं तो इस बेसिस पे यूजिंग सेक्शन 10 उनको यानी कि लॉ मेकर्स को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। सेक्शन 11 क्या कह रहा है? Deals with the disqualification for corrupt practices. कोई अगर करप्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं लॉ मेकर और वो पकड़े गए तो उस बेसिस पे सेक्शन 11 ऑफ आरपी एक्ट उसको इस्तेमाल करके उनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। और लास्ट में आता है section 8, it is very important, it is very important. इसी का एक क्लॉज है, उसी के बेसिस पे जो है मिस्टर गांधी जो है उनको अपनी सीट जो है वो लूज, उनको छोड़नी पड़ी लोकसभा पे, उन्होंने लोकसभा ने उनको डिस्क्वालीफाई किया। सेक्शन 8 क्या कहता है? Section 8 of the RP Act deals with the disqualification for conviction of offences. Section 8 ये कहता है कि अगर कोई भी लॉ मेकर कोई ऑफेंस कर रहा है, कोई ऑफेंस कर रहा है तो उसको फिर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और ये सेक्शन किस लिए इंडक्ट किया गया? सेक्शन 8 जो है ये क्यों इंडक्ट किया गया? ताकि ये जो नेगेटिव नेक्सस है, नेगेटिव नेक्सस जो है ना, जो नेगेटिव नेक्सस है between crime and politics, between crime and politics, this should be stopped. और ये कैसे होगा? ये सेक्शन 8 से होगा। सेक्शन 8 क्या कहता है आरपी एक्ट का? सेक्शन 8 आपकी आरपी एक्ट का कहता है कि लॉ मेकर्स, ठीक है, लॉ मेकर्स डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे अगर वो कोई ऑफेंस कर रहे हैं। The provision is aimed at prevention criminalisation of politics, ठीक है, क्योंकि बहुत समय था ऐसा डर था कि शायद पॉलिटिक्स में क्रिमिनल्स की एंट्री हो सकती है, तो इस वजह इसको रोकने के लिए सेक्शन 8 इंडक्ट किया गया था। हालांकि आप कहेंगे सर कि तब भी बहुत से लोग चुनाव लड़ते हैं, वो है बात है, पर <clears throat> ये चीज़ प्रोसेस में दी गई है और इसी वजह से अगर कोई किसी पे भी प्रूफ हो जाएगा तो उनको अपनी सीट जो है वो डिस्क्वालीफाई करनी पड़ती है, छोड़नी पड़ती है। तो सेक्शन 8 में आपका किस वजह से इंडक्ट किया गया? सेक्शन 8 इंडक्ट किया गया है कि भाई कोई भी लॉ मेकर अगर कोई क्राइम कर रहा है, कुछ क्राइम कमिट करते हुए, कुछ ऑफेंस करते हुए पकड़े गए हैं, उन पर सजा सुना दी गई तो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसी में क्लॉज है आपका सेक्शन 8 क्लॉज 3, ठीक है। अब कोई व्यक्ति पकड़ा गया, कोई व्यक्ति ने को, कोई लॉ मेकर, नॉट व्यक्ति, कोई लॉ मेकर ने कोई ऑफेंस कमिट किया। अब ठीक है, ऑफेंस तो कमिट कर दिया, क्या अब क्या कि, कितना बड़ा ऑफेंस है, क्या छोटे ऑफेंस पे भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा या बहुत बड़ा ऑफेंस होगा तभी, कोई हीनियस क्राइम होगा तभी डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। तो इसको क्लियर करने के लिए सेक्शन 8 में ही एक क्लॉज ऐड किया गया, section 8 clause 3, which states that a person convicted of any offense and sentenced to imprisonment for not less than 2 years, for not less than 2 years shall be disqualified from the date of such conviction and shall continue to be disqualified for a further period of 6 years since his release. समझ में आ गया? सेक्शन 8 कहता है कि ठीक है, कोई लॉ मेकर है, उसने कोई क्राइम जो है, कुछ ऑफेंस कर दिया, हम हम उनको अगर सुना सजा सुना दी जाएगी तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। पर अब वो क्राइम कितना बड़ा होना चाहिए, क्या वो हीनियस क्राइम पे लागू होगा या छोटे मोटे क्राइम पे भी हो सकता है? तो उसको एक्सप्लेन करता है कि कोई भी लॉ मेकर को वाइल सिटिंग लॉ मेकर अगर उनको सजा हो रही है 2 साल या 2 साल से ज्यादा की, ठीक है, 2 साल या 2 साल से ज्यादा की, तो उनको अपनी जो सीट है वो छोड़नी पड़ेगी और वो 6 सालों तक, ठीक है, अपनी सजा काटने के 6 साल बाद तक इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। यानी कि अगर rahul gandhi जी को 2023 में सजा सुनाई गई, ठीक है, 2023 में सजा सुनाई गई 2 साल की, तो 2025 में अगर इनकी सजा पूरी हो रही है तो ये अगले 6 साल और इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे, यानी कि 2031 के बाद वो इलेक्शन के लिए एलिजिबल होंगे। इसीलिए बोला जा रहा है कि शायद rahul gandhi जी 2024 और 2029 दोनों के इलेक्शंस कंक्लूड या नहीं लड़ पाएंगे। सो इस वजह से ये जो प्रोविजन दिया गया है सेक्शन 8 क्लॉज 3, इसी बेसिस पे मिस्टर जो गांधी जो हैं उनको डिस्क्वालीफाई किया गया है। सो ये जो सेक्शंस हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि इससे आपसे एज इट इज़ पूछा जा सकता है आरपी एक्ट के बारे में, क्योंकि मेंस में कई बार पूछा गया है, यूपीएससी में और स्टेट पीएससीज में तो आपसे डायरेक्टली पूछ लेगा कौन कौन से सेक्शंस हैं, explain the sections that is inscribed in Representations of People's Act 1951। So it is very important, आप स्क्रीनशॉट ले लेना या वीडियो को पॉज करके नोट्स बना लेना।
अब देखो ये जो सेक्शन एट लॉस थी ना, इसमें अगर किसी किसी लॉ मेकर को सजा हो गई, ठीक है, तो उनको इमीडिएट बेसिस पे, पहले जो था इमीडिएट बेसिस पे अपने को डिस्क्वालीफाई नहीं होना था, यानी कि उनको तीन महीने का टाइम मिलता था, ठीक है, उनको तीन महीने का टाइम मिलता था कि तीन महीने के बाद जो है उनको फिर वो सीट जो है वो डिस्क्वालीफाई करनी पड़ती थी। पर एक हिस्टोरिकल जजमेंट आया, अब ये जजमेंट भी इंपॉर्टेंट है, Lily Thomas versus Union of India, historical judgment quoted as Lily Thomas versus Union of India. उन्होंने बोला कि अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी भी लॉ मेकर को सजा हो रही है तो वो तीन महीने का जो विंडो है इसको खत्म करते हैं और इमीडिएट बेसिस पे disqualification जो है लोकसभा से वो लागू हो जाएगी। तो पहले जो था वो तीन महीने की विंडो थी, ये तीन महीने की विंडो कब खत्म हुई, किस जजमेंट से खत्म हुई, उस जजमेंट का नाम है, it is very important for your prelims, मैंने एस्ट्रिक में लगा दिया भाई, इसको ध्यान रखना। The judgment is Lily Thomas versus Union of India, important for prelims. आपसे पूछा जा सकता है कि क्या शुरू से ही disqualification इमीडिएट होता था, तो शुरू से इमीडिएट नहीं होता था, पहले तीन महीने का विंडो मिलता था। एक जजमेंट हुआ सुप्रीम कोर्ट का जिसका नाम था Lily Thomas versus Union of India. उस जजमेंट में क्या हुआ कि ये जो तीन महीने की विंडो थी इसको खत्म करके इमीडिएट बेसिस पे बोला गया कि कोई भी लॉ मेकर, कोई भी लॉ मेकर जो है वो डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे इमीडिएट बेसिस पे जैसे ही उनको सजा होती है कोर्ट से। तो अब ये जो इनके इनका जो हायर अथॉरिटी, जो हायर कोर्ट्स है, अगर वहां पे अपील करेंगे मिस्टर गांधी तो अगर वहां से ये जजमेंट टर्न हो जाए तो शायद वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। पर ये जो डिफेमेशन केस है ये सिविल प्रोसेस है, ये सिविल केस है और सिविल केस में टाइम लगता है हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट्स में। सो देखिए कितना टाइम लगता है, क्या वो इलेक्शंस लड़ते हैं rahul gandhi 2024 का या नहीं लड़ पाते हैं, ये एक डेवलपिंग न्यूज़ है और समय ही जो है इसका जवाब देगा। पर आप क्या चाहते हैं, क्या आप मानते हैं कि rahul gandhi जी को 2024 का इलेक्शन लड़ना चाहिए, इसमें कुछ चेंजेस लाने चाहिए? आप मानते हैं कि ये जो भी चीज़ें हैं ये बिल्कुल सही है, क्योंकि लॉ मेकर्स को अगर लॉ ब्रेकर से रोकने हैं तो इस तरीके से इस तरह के टफ प्रोविजंस जो हैं वो ऐड होने या इनका रहना ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी राय बताइएगा, जेन्युइनली मैं जानना चाहूँगा कि आप क्या सोचते हैं। सेशन को से पहले एक चीज़ बताऊंगा कि अगर आपको लाइफ में सीरियसली एक बार यूपीएससी या स्टेट पीएससी की तैयारी करनी है, आप आप StudyIQ में आ, उनकी वेबसाइट पर जाके कोर्स में एनरोल हो सकते हो और गलती से ये प्राइस मत पे कर देना। You have to pin my code, the code is R S live. Once you pinned my code, you'll be able to purchase this combo course where, be, where you'll be getting UPSC and any of your state PSCs on a discounted price, and the price is twenty-one triple nine. So ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।